ड्रोन प्रशिक्षण के समापन पर बोले डीके भट्ट, महिलाएँ हमेशा सकारात्मक भाव से सीखती हैं। तेईस वर्ष बाद फूलपुर में आए श्री भट्ट ने यादें साझा की और दिए कई टिप्स। प्रयागराज से दयाशंकर त्रिपाठी की रिपोर्ट। इफ्को का ड्रीम प्रोजेक्ट नैनो उर्वरक और उसमें नई तकनीक प्रयोग होने वाली ड्रोन का साप्ताहिक प्रशिक्षण इफ्को के Motilal Nehru farmers training institute में समाप्त हुआ। समापन के मुख्य अतिथि आईएफएफडीसी के वाइस चेयरमैन डीके भट्ट के संबोधन से हुआ। तेईस वर्ष के लंबे समय के बाद इफ्को फूलपुर परिसर में आने पर भट्ट का भव्य स्वागत हुआ और उन्होंने पुरानी यादें ताज़ा की। प्रशिक्षण कार्यक्रम में भाग ले रहे कृषकों, कृषक उत्पादक संघों के प्रतिभागियों, इफ्को, कॉडेट एवं नाबार्ड के अधिकारियों को संबोधित करते हुए पूर्व विपणन निदेशक भट्ट ने कहा कि युवा जोशीली सोच के साथ कृषि के विकास में आगे आ रहे हैं, जिससे देश का विकास तेजी से हो रहा है। फूलपुर क्षेत्र के आसपास के कृषक, पत्रकार, ग्रामीण जन सदा इफ्को की मदद करते रहे हैं और मुश्किल समय में भी राह दिखाई है। फूलपुर की धरती संस्कारों और कर्मठता की धरती है। मैंने अपने जीवन का अमूल्य काल इसी फूलपुर की धरती पर बिताया है और बहुत कुछ अपने इफ्को के कार्यकाल में यहाँ से सीखा, जिसका अनुभव अपने जीवन के इस पड़ाव पर भी मुझे प्रेरणा देता आ रहा है। प्रशिक्षण कार्यक्रम की एकमात्र महिला प्रतिभागी आरती, जो धर्मापुर कृषक उत्पादक संघ जौनपुर से प्रशिक्षण हेतु आई थी, को प्रमाण पत्र देते हुए भट्ट ने प्रसन्नता व्यक्त की और कहा कि महिलाएँ हमेशा सकारात्मक भाव से सीखती हैं और सिखाती हैं, इसलिए महिलाओं को ड्रोन प्रशिक्षण देना बहुत ही ज़रूरी है और सराहनीय भी है। इफ्को द्वारा समय समय पर नई तकनीकों को अपनाना ही इसकी सफलता का राज है। उन्होंने कहा, इफ्को ने किसानों के बीच अपनी विश्वसनीयता कायम की है, जिससे इफ्को का मतलब विश्वास है।
जी सर सर ड्रोन के बारे में बोल रहे थे कि हमने घर से निकला था तो ये नहीं सोचा था कि हम आके यहाँ पे ड्रोन उड़ाएँगे, क्योंकि हमें नाबार्ड के थ्रू एफपीओ कंपनी के तहत बुलाया गया था यहाँ पे। बट आने के बाद जब हमने ड्रोन उड़ाया तो हम अपने आप में बहुत गर्व फील कर रहे थे कि हम ड्रोन उड़ा सकते हैं, क्योंकि हम बहुत ही मतलब गाँव एरिए से हैं तो वहाँ पे ये सब चीज़ें का उतना वो नहीं रहता। पर अब हम गाँव में जाके ये बता सकते हैं कि हम ड्रोन के माध्यम से कितनी बचत कर सकते हैं और मतलब समय की बचत, लागत भी कम और पैदावार भी ज़्यादा, प्लस मिट्टी में नुकसान भी कम और हम खुद को भी स्वस्थ रख सकते हैं और दो चार लोग को भी बना सकते हैं।
और सर एक बार ये सर भी आपको कुछ बताना चाहेंगे प्लीज़ प्लीज़ बताइए ड्रोन के बारे में आपने क्या क्या सीखा और किस तरीके से सीखा?
ये सर कृषि निदेशक के भाई हैं Uttar Pradesh कृषि
पहले
अच्छा।
निदेशक के भाई विवेक सिंह।
ये ड्रोन कैसे चलाया जाता है, इसके क्या लाभ हैं और हम कृषि क्षेत्र में एक क्रांति ला सकते हैं।
ये भी लगातार है।
और क्रांति क्या हो सकती है? हम कम से कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा छिड़काव कर सकते हैं और लोगों को जो इसका आ, खाद का प्रभाव है, जो अभी यूरिया का हम प्रयोग करते हैं, उस यूरिया के प्रयोग और इस नैनो यूरिया के प्रयोग से हमारे पर्यावरण और हमारे स्वास्थ्य पे बड़ा अच्छा प्रभाव पड़ेगा। यह ड्रोन हमारे कृषि उपज के लिए बहुत ही उपयोगी है।
सही बात है गुड।
सर एक और फीडबैक मैं देना चाहूँगा कि आज के यूथ इससे कैसे कमा सकता है और कैसे अपने business मॉडल हाँ प्लीज़ सर बताइए इससे कैसे कमा सकते हैं इनसे कैसे कितने दिन से कहाँ से काम करते हैं?
भाई वो business मॉडल हाँ business मॉडल जी सर नमस्ते सर। सर देखिए अगर देखा जाए व्यवसाय के लिए सर अगर ये देखा जाए पहले तो हमारे समय में ये तो अब तो।
थोड़ा तेज आवाज़ में प्लीज़ थोड़ा तेज।